Welcome everybody, my name is Karan Singh, you are watching IAf choice YouTube channel. आज हम जो करने वाले इंग्लिश का PracticeSet नंबर 10। इससे पहले हमने 9 PracticeSet करा चुके हैं और आज हमारा PracticeSet नंबर 10। और आप बताइए इसमें कमेंट बॉक्स में आंसर करके आपका जो स्कोर कितना होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए जो क्वेश्चन नंबर 5 है, इससे पहले पैसेज थे तो हमने पैसेज के अलग से ट्रिक बनाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 पर है it was get get getting is getting dark. देखिए वॉज आया है तो वॉज तो दो कंडीशन में आता है, एक तो पैसिव में और एक एक्टिव में। यदि पैसिव में आता तो इसके बाद में थर्ड फॉर्म लगाता, और अगर ये एक्टिव में है तो इसके साथ आईएनजी फॉर्म लगता है, आपको भी पता है। देखिए हम जैसे सेंटेंस को पढ़ते हैं इट वॉज गेटिंग डार्क, तो ये गेटिंग आएगा बिकॉज गेटिंग इसलिए है क्योंकि सेंटेंस एक्टिव है। देखिए पैसिव होता तो यहाँ पे साफ साफ दिया होता किसी के द्वारा जो है डार्क किया जा रहा है, तो हमें क्लियरली पता चल रहा है कि जो हमारा सेंटेंस है वो पास्ट कंटिन्यूअस है। जैसे कि आपको पता है इट के साथ वॉज आया, वॉज के हिसाब से गेटिंग आना चाहिए, तो आंसर विल बी अपर अबर जो आंसर है सी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। आई, देखिए यहाँ पे दिया आई और इसमें क्या है, हमें मैंने बताया ना, आप आगे आप पढ़िए, आगे पढ़ने के बाद आपको क्लियरली पता चल जाएगा। तो आई बिफोर द काउंटेड 10, ठीक है ना, आई बिफोर ही काउंटेड 10। तो जैसे कि आपको पता है बिफोर के बाद जो सेकंड फॉर्म आया हुआ है, तो मैंने इससे पहले भी काफ़ी सारे में बता चुका हूँ कि इधर बिफोर के बाद अगर सेकंड फॉर्म आया है तो इधर हेड और थर्ड फॉर्म आना चाहिए। तो देख लीजिए आप हेड और थर्ड फॉर्म किस में आ रहे हैं, तो गलत है, ये भी गलत है, ठीक है ना, ये भी गलत है। तो आंसर बिल भी सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। देखिए एक बार फिर से बताना चाहूँगा, जैसे कि मैंने बताया था कि बी फोर के बाद अगर इधर थर्ड फॉर्म आया है, सॉरी सेकंड फॉर्म आया है, ठीक है ना, इधर सेकंड फॉर्म आया है तो इधर आपका जो हेड और थर्ड फॉर्म आएगा। तो इस तरीके से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, I had left before he counted 10। जैसे ही जो उसने 10 तक काउंट किया मैं वहाँ से भाग आई मीन लेफ्ट कर चुका था, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 7 है अपना, जो क्वेश्चन नंबर 7 है आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, हाउ ऑफन। देखिए इसको पढ़ते हैं ऑफन, और ये होते हैं हमारे फ्रीक्वेंसी वर्ड, जैसे ऑफन, ठीक है ना, ऑफन, और भी होते हैं हमारे काफ़ी होते हैं जो फ्रीक्वेंसी वर्ड। इसके हिसाब से हमारा क्या आना चाहिए, जैसे स्कार्सली, रेयरली, ठीक है ना, ऑलवेज। तो इसके हिसाब से जो हमारा ये ऑलवेज बनता है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनता है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में हिसाब से और हमारा ही के हिसाब से क्या आना चाहिए, यहाँ पे ही जो सिंगुलर इसके हिसाब से डज आना चाहिए। तो how often does he write to you, ठीक है ना, ऑफन का मीन्स होता है अक्सर, often. How often does he write to you. देखिए एक बार फिर से बताना चाहूँगा, यहाँ पे ऑफन आए, ठीक है ना, सडनली आए, रेयरली आए, स्कार्सली आए, ऑलवेज आए, इस प्रकार जो हम जो हमेशा ऑलवेज जो सेंटेंस बनाते हैं वो प्रेजेंट इंडेफिनिट बनाते हैं, और प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही के हिसाब से यहाँ पे डज होना चाहिए। तो आंसर क्या हो जाएगा, अपना आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 पे चलते हैं। जो क्वेश्चन नंबर 8 है, श्रीलंका इज इसमें हमें आर्टिकल भरना है। तो श्रीलंका इज, देखो दुनिया जानती है श्रीलंका एक आ, वो आइसलैंड है, तो श्रीलंका इज एन क्या है, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एरर है, इज नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है ना। श्रीलंका इज एन आइसलैंड, ठीक है ना, आइसलैंड, ठीक है, श्रीलंका इज एन आइसलैंड। तो answer will be C option हो जाएगा। आगे चलते हैं question number 9, she is girl who went in space last year. देखिए लास्ट ईयर बताता कि पास्ट हो, पास्ट सेंटेंस है, और जब हम किसी व्यक्ति को पहले से ही जानते हैं, हमें जानी पहचानी होती है, तो उसके लिए हम दा का यूज करते हैं। तो क्या हो जाएगा, she is the girl who went in space last year, वह ये वह लड़की है जो लास्ट ईयर जो स्पेस में गई थी, अंतरिक्ष में गई थी। तो आंसर बिल बी ऑप्शन हो जाएगा। या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि हु से पहले हमेशा दा आता है, जो भी सब्जेक्ट आएगा उससे पहले दा आता है। She is the girl who went in the space, तो आंसर विल बी अपना जो भी ऑप्शन हो जाएगा। आप देखिए कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा आप जो इसमें कितना स्कोर करते हो। एवरी वन लाफ, और जैसा कि आपको बताया लाफ एक फिक्स प्रिपरेशन लेता है, हमेशा एट आता है, उसके बाद तो क्या हो जाएगा, everyone laugh at his folly, ठीक है ना। तो answer will be D option हो जाएगा, फिक्स प्रिपरेशन होता है। क्वेश्चन नंबर 11 पे चलते हैं। तो अपना जो क्वेश्चन नंबर 11 है, क्वेश्चन नंबर 11 में भी अपने को प्रिपरेशन भरना है। दे जंप्ड द रिवर, देखिए जंप, ठीक है ना, जंप के साथ इनटू आता है। They jumped into the river, जैसे मान लीजिए नदी है और वे यहाँ से किसी से पुले वगैरह से कूदे और नदी में कूदे, तो इसके लिए इनटू का यूज करते हैं। They jumped into the river. आगे देखते हैं अपना जो क्वेश्चन नंबर 12 है, ये कहता है कि choose the one word each of the following groups, हमें इसमें वन वर्ड चुनना है। A person who can neither read nor write, एक ऐसा व्यक्ति जो ना ही पढ़ सकता है और ना ही लिख सकता है, इसको बोलते हैं हम illiterate. That is, that means कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा illiterate, answer will be C option. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13, इसमें भी हमको वन वर्ड चुनना है। A long narrative poem, narrative means वर्णन करना, ठीक है ना, वर्णन करना poem. A long narrative poem, एक लंबी वर्णनात्मक कविता कह सकते हैं आप, जैसे भी अपने ग्रंथ होते हैं इसको बोलते हैं एपिक। दैट इज मीन्स कि एपिक हो जाएगा अपना आंसर। देखिए अ लॉन्ग नरेटिव पोएम का मीन्स होता है एपिक, ठीक है ना, अपने महाकाव्य वगैरह। पोइट्री तो आपको पता ही है पोइट्री, ठीक है ना। और लेंथी पोएम मीन्स होता है लेंथी पोएम, बड़ी पोएम। होली बुक तो आपको पता ही है, होली बुक पवित्र बुक। क्वेश्चन नंबर 14 की बात की जाए तो क्वेश्चन नंबर 14 में हमको अपोजिट वर्ड चुनना है, आई मीन एंटोनियम चुनना है। तो हमें दिया गया कौंसिल, कौंसिल का मीन्स होता है छिपाना, ठीक है ना। कौंसिल का मीन्स क्या होता है, छिपाना, किसी भी चीज़ को छिपाना। और इसका अपोजिट क्या होने वाला है, हाइड मीन्स छिपाना, सीक्रेट मीन्स भी छुपाना होता है, कवर्ड मीन्स कवर करना उसको, तो आंसर क्या हो जाएगा, रिवील। रिवील मीन्स होता है प्रकट करना, ठीक है ना। तो कौंसिल का मीन्स होता है छुपाना, रिवील का मीन्स होता है प्रकट करना, तो answer will be C option हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 15 की बात की जाए तो इसमें भी हमें एंटोनियम चुनना है। तो डिसेंड, डिसेंड का मीन्स होता है कि नीचे गिरना, लगातार नीचे गिरते रहना, अपना जो ग्राफ है लगातार नीचे करना, आई मीन कमी होना, ठीक है ना। और हमें इसका एंटोनियम चुनना है तो कम डाउन, तो कम डाउन का मीन्स होता है कि आई मीन नीचे करना, बट ये गुस्सा नीचे करना, ठीक है ना। आप एक गुस्सा हो उसको नीचे करना, कम डाउन यूज करते हैं। गो डाउन तो नहीं होता है इसका, डाउन भी नहीं होता, ठीक है ना। डाउन में होता है नीचे करना, बट यहाँ पे और कुछ है। देखिए डिसेंड का होता है असेंड, डिसेंड यूज करते हैं जब मान लीजिए अपना जो ग्राफ है वो ऊपर जाता है, आई मीन नीचे गिरता है, असेंड में ऊपर जाता है, तो इसलिए हमें असेंड और डिसेंड का अपोजिट होता है। तो आंसर बिल भी डी ऑप्शन होने वाला है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो अपना जो क्वेश्चन नंबर 16 है, इसमें जो हमें चुनना है वो डेफिनेटली हमें इसको अपोजिट चुनना है। तो जैसे कि आपको पता है हमें जो अपोजिट चुनना है एंटोनियम, तो डोमेस्टिक, डोमेस्टिक का मतलब होता है पालतू, ठीक है ना, घरेलू पालतू, दैट इज मीन्स डोमेस्टिक, हमें इसका अपोजिट चुनना है। तो इसका भी मतलब होता है पालतू, बट हमें चुनना है अपोजिट। टेम का भी मतलब होता है पाल पालतू, और वॉयलेंट का मतलब होता है हिंसक, ठीक है ना, वॉयलेंट। तो हमें डोमेस्टिक का अपोजिट चुनना है, तो क्या होने वाला हमारा विल्ड, विल्ड मीन्स होता है जंगली, और ठीक है डोमेस्टिक मीन्स होता है घरेलू या पालतू, विल्ड मीन्स क्या होता है जंगली। तो आंसर बिल भी सी ऑप्शन देखिए एकदम अपना जो करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। तो हमें जो पढ़ना है देखिए choose the correct meaning of the each phrase. जो फ्रेज है हमारा ईडियम फ्रेज है, इसको हमें चुनना है। A sharp tongue, a sharp tongue, ठीक है ना, अ शार्प टंग का मीन्स होता है एक अच्छी बात, सीधी बात, ठीक है ना। इसको क्या बोलते हैं, इसका मीन्स होता है a bitter tongue, a very bitter tongue, ठीक है ना। एक सीधी क्लियर करने वाला व्यक्ति को बोलते हैं अ वेरी बिटर टोंग, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अपना जो 18 है। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है एन आयरन हैंड, ठीक है ना, एन आयरन हैंड। देखिए अपना जो क्वेश्चन नंबर 18 है काफ़ी अच्छा है, और इसका आपका जो आंसर करना है वो आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है कि अपना जो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर कितना होने वाला है। देखिए जितने ही मैं आंसर पूछता हूँ काफ़ी लोग लगभग 90% लोग उसका राइट आंसर देते हैं। तो अपना जो क्वेश्चन नंबर 18 है इसको भी आपको जो कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है कि आपका जो क्या आंसर है। हम चलते क्वेश्चन नंबर 19 पर, सॉरी आपको 18 का आंसर देना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। 19 देखते हैं, to smell a rat, to smell a rat. देखिए इसका मीन्स होता है कि आप पहले से ही भाप जाना, खतरे को भाप जाना या suspect a trick. To suspect a trick, इसका मीन्स होता है कि पहले से ही जो भी सीक्रेट है उसको जान लेना, ठीक, ठीक है ना। टू स्मेल अ रैट का मीन्स क्या होता है, अ सस्पेक्ट अ ट्रिक। आगे देखिए, देखिए अगले जो अपने क्वेश्चन है उस पर चलते हैं, और अपना क्वेश्चन है एरर से, और क्वेश्चन नंबर 20 है एरर से, इसको देखते हैं। ही इज ट्रू टू, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ही इज ट्रू टू, ये भी ठीक है। और जैसे कि आपको पता है एक होता है ईडियम, और इसका मीन्स होता है कि ये ईडियम डिक्टम प्रोवर्ब, ठीक है ना, कहावत बोलते हैं इसको, ईडियम है। ही इज ट्रू टू, ये एकदम करेक्ट है। हिज वर्ड, वर्ड होता है, ठीक है ना, प्लूरल नहीं होता है यहाँ पे। He is true to his word, तो यहाँ पे किसमें एरर है, एरर सी में है।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर। तो जैसे आप क्वेश्चन नंबर 21 पर जाएंगे तो देखिए इसमें दिया गया है नो सूनर डिड, देखिए एकदम ठीक है, नो सूनर डिड के बाद देन आता है और हेड और थर्ड फॉर्म आता है, ठीक है। No sooner did I reach the station then, एकदम ठीक है, देन आना चाहिए नो सूनर डिड देन के बाद। कभी कभी आपको वैन लगा के देगा तो वहीं पर होता है, बट यहाँ पे तो एकदम ठीक है। द ट्रेन स्टार्टेड, गलती, गलती यहीं पर है, ठीक है ना। नो सूनर डिड देन, देखिए इधर जो होता है अपना सेकंड फॉर्म में होता है डिड, और इधर क्या होता है, इधर होता है अपना थर्ड फॉर्म में। द ट्रेन हैड स्टार्टेड होना चाहिए, तो अपना जो सी में है उसमें है एरर, ठीक है ना, क्या होना चाहिए, हैड स्टार्टेड। आगे बात की जाए क्वेश्चन नंबर 22 की, आई आस्केड हिम, देखिए आस्केड दिया है, इसका मतलब अगर ये जो हमारा जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट होगा तो इसमें जो है डेफिनेटली क्या होगा, आस्केड किस लिए लगाया है, इससे पहले क्या होने वाला था, इससे पहले होगा इंट्रोगेटिव सेंटेंस होगा, इसलिए इसमें आस्केड लगाया। दैट, देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम दैट का यूज नहीं करते, तो दैट तो अपना वैसे भी कटने वाला है, ठीक है ना। I asked him why he was late, तो आंसर क्या हो जाएगा अपना, दैट कट जाएगा इसमें से, एकदम करेक्ट है, ठीक है, कि दो दो कंजक्शन ही आते हैं, आप वाई यहाँ पे कंजक्शन है और दैट भी कंजक्शन नहीं, कंजक्शन कंजक्शन लड़ाई हो जाएगी, तो इसलिए एक कंजक्शन आपको काटना पड़ेगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23, काफ़ी इंपॉर्टेंट और एयरपोर्ट्स में 2 से 3 बार देख चुका हूँ मैं इसको, तो चलिए इसको देखते हैं। वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करिए, वर्क हार्ड डेफिनेटली राइट बात है। लेस्ट यू विल फेल, क्या होना चाहिए, लेस्ट के बाद हमेशा डियर फ्रेंड शुड आता है, ठीक है ना, S H O U L D should आता है यहाँ पे, तो हमारा यही गलती है, work hard lest you should fail हो जाए, शुड होना चाहिए, ठीक है ना, work hard lest you should fail, तो क्या होना चाहिए यहाँ पे, शुड होना चाहिए, और लेस्ट के बाद हमेशा शुड आता है। आगे देखते हैं अपना जो क्वेश्चन नंबर 24 है, 24 देखते हैं, सिमिलर भरना है हमें, सिमिलर, ठीक है ना। स्टर्न, तो स्टर्न का मीन्स होता है गंभीर, ठीक है ना, सीरियस व्यक्ति, गंभीर। फ्लेक्सिबल अलग होता है, लूज अलग होता है, ठीक है ना, ढीला व्यक्ति। तो क्या होता है शिवर, ठीक है ना, शिवर, शिवर मीन्स होता है कि गंभीर व्यक्ति, एकदम कठोर व्यक्ति, ऐसे कह सकते हैं, मीन गंभीर, ठीक है ना। तो आंसर बिल भी सी ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25, आज का अपना लास्ट क्वेश्चन। इससे पहले मैं फिर भी बताना चाहूँगा कि मैंने जो क्वेश्चन नंबर 18 का पूछा था उसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताइए। और यहाँ पर थे हमारे पास 21 क्वेश्चन, और आप ये भी बताइए 21 में से आपका स्कोर कितना हुआ यहाँ पे बताइए, डेफिनेटली क-, जो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और क्वेश्चन नंबर 24 की बात की जाए तो अपना आज का लास्ट क्वेश्चन वर्डिक्ट, तो वर्डिक्ट का मीन्स होता है फैसला, जजमेंट, ठीक है ना। वर्डिक्ट का मीन्स क्या होता है, फैसला। दैट मीन्स कि अपना आंसर हो जाएगा ए जजमेंट, ठीक है ना, judgement answer, answer will be first option. तो ये तो थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि हमारा था PracticeSet 10, और मैं कंटिन्यूसली इस पे PracticeSet लाऊंगा, आते ही हैं इंग्लिश का और फिजिक्स और मैथ का कंटिन्यूसली। तो thank you for watching this video.